Hello friends, area 51 US में एक पॉपुलर मैप लोकेशन है जो कि यूएस की एक एयरफोर्स बेस है। ये एरिया यूएस में ग्रूम लेक के साथ ही सिचुएटेड है जो कि 135 kilometre north of the Las Vegas, जो कि यूएस की एक स्टेट है। तो फ्रेंड्स, इस जगह से रिलेटेड बहुत सारी कंस्पिरेसी थ्योरीज एग्जिस्ट करती हैं और आज तक किसी को एग्जैक्ट नहीं पता कि इस जगह में क्या किया जाता है या इस लोकेशन को किस पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है, क्योंकि उस एरिया की जितनी भी एक्टिविटी है वो बहुत ही एक बड़ा सीक्रेट है और पब्लिक को वार्निंग साइंस, इलेक्ट्रॉनिक सर्विलियंस और गार्ड्स के थ्रू उस जगह से दूर रखा जाता है और उस एरिया में एंटर नहीं होने दिया जाता। और इस एरिया के ऊपर से फ्लाई करना या किसी जहाज़ का ऊपर से गुजरना भी इलीगल है। अगर इस area 51 की हिस्टोरिकली बात की जाए तो इसको यूएस और सोवियत यूनियन के दरमियान जो कोल्ड वार थी उस वक्त बनाया गया था और उस वक्त इस बेस का यही मकसद था कि जो यूएस अपने सीक्रेट एयरक्राफ्ट्स बना रहा था जैसे you to या फिर S R seventy one Blackbird planes, तो इन्हीं एयरक्राफ्ट की डेवलपमेंट और टेस्टिंग इस एरिया में उस वक्त होती थी और उसका पर्पज़ भी यही था। हालांकि इस एयरबेस को 1955 में इस्टेब्लिश किया गया, लेकिन इसकी एग्जिस्टेंस को 2013 में CIA की तरफ से ऑफिशियली एक्नॉलेज किया गया कि जी हाँ भाई, ये चीज़ भी यहाँ पे एग्जिस्ट करती है। और ये भी बिलीव किया जाता है कि यूएस मिलिट्री area 51 को यूज़ करके वहाँ पर जो अपनी मिलिट्री की जितनी भी एयरक्राफ्ट टेक्नोलॉजी है वहाँ पर ही डेवलप करता है सीक्रेटली, ताकि किसी को पता ना चले। एनी जैकबसन जिसने area 1 की हिस्ट्री के बारे में लिखा है उसके मुताबिक जो दुनिया के सबसे मोस्ट एडवांस्ड एस्पियोनेज प्रोग्राम्स हैं वो इसी जगह पे होते हैं। और इस एरिया से रिलेटेड जो सीक्रेसी है उसने बहुत सारी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज को भी जन्म दिया है। एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी के मुताबिक 1947 में रोसवेल न्यू मैक्सिको में एक स्पेसक्राफ्ट क्रैश हुआ और इस थ्योरी के मुताबिक वो स्पेसक्राफ्ट एक एलियन का स्पेसक्राफ्ट था और उसको यूएस मिलिट्री जो है वो उस पर एक्सपेरिमेंट्स कर रही है। और बहुत सारे लोग यही ये भी दावा करते हैं कि उन्होंने इस जगह के आसपास यूएफओज यानी अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स को भी देखा है। 1989 में रॉबर्ट लेजर नामी एक शख्स ने यह क्लेम किया कि उसने area 51 के अंदर एलियन टेक्नोलॉजी पे काम किया है और उसने ये भी क्लेम किया कि उसने एलियंस के मेडिकल फोटोग्राफ्स देखे हैं और गवर्नमेंट इस फैसिलिटी को यूज़ करके यूएफओज को एग्जामिन करता है। इससे रिलेटेड ही 20 सितंबर 2019 में फेसबुक पे एक ऑनलाइन इवेंट क्रिएट किया गया जिसका थीम था storm area 51 they can not stop all of us, जिसके तहत जो उस इवेंट का ऑर्गेनाइज़र था उसने ये कहा कि हम सारे लोग मिलकर area 51 में ज़बरदस्ती जाके घुस जाते हैं और देखते हैं कि वहाँ पे क्या हो रहा है। और इस इवेंट को टू मिलियन पीपल ने ज्वाइन भी किया, लेकिन बाद में इस इवेंट को कैंसिल किया गया क्योंकि उस इस इवेंट से पॉसिबल ह्यूमैनिटेरियन डिजास्टर भी हो सकता था। और USA air force ने इस इवेंट की बहुत ही मुखालफत की और कहा कि area 51 एक यूएस मिलिट्री का ट्रेनिंग बेस है जहां पे यूएस मिलिट्री और एयरफोर्स को ट्रेन किया जाता है और वो हरगिज़ किसी को इजाज़त नहीं देंगे कि वो उस जगह में ज़बरदस्ती घुस जाएं जहां पे अमेरिकन फोर्सेस को ट्रेन किया जाता है। तो फ्रेंड्स, होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।